बिक फाइट लाइव और आपके साथ मैं हूँ श्वेता मिश्रा मुख्य मंत्री अचोग गहलोट आज दिल्ली दोरे पर रहे किसी भी मुख्य मंत्री का दिल्ली दोरा अमूमन एक समान प्रक्रिया मानी जाती है किसी अचोग गहलोट का आज का दिल्ली दोरा असल मानों में भागी रधी प्रियास माना जा रहा है क्योंकि उन्होंने मंत्री युमा भारती से मुलाकात की और सूबे की पेजल परियोजनाओ पर बातचीत की बैठे के बाद खुद मंत्री उमा भारती ने कहा कि सब्ता भर के अंदर ही राजस्तान के परियोजनाओं के लिए 400 करोड का बजट जारी किया जाएगा वैपियम मोदी से मुलकात कर सियम गैलोद ने रिफाइंडरी और मूंग खरीद का मुद्दा उठाया फुल मिलाकर साफ है किसे हम गैलोद के प्रियासों के बाद मरुधरा को मिलेगा पानी और रिफाइंडरी होगी साकार फैसलोर हॉस्टलों से विकास को मिलेगी रफ्ता प्रियम में पेरले बाले पत्तसाथ लगाती है उन्होंने भी अनूस्मेंट किये हैं अपने खुछ के इसाफ्रिक में कोई कारण ही होता है कि सरकारा बजलने के साथ साथ में विकार के काम रुख जाए ये कभी नहीं होना देकान देन केंदर के बीजेपी सरकार के कदावर रों के साथ मुलाकात कर सियम गैलोत ने साफ कर दिया अखिरा जिनीती में मत भेद हो सकते हैं मन भेद में साथ इस सियम गैलोत ने कुछ सवाल भी उठाए है सवाल ये कि जिस रिफान्री का श्रान्यास सोनिया गांधी द्वारा किया गया था उसका दोबारा प्रधान मंत्री मोधी ने श्रान्यास क्यों किया जिस पर योजना कुपूर मुख्य मंत्री घाटे का सौधा बता रही थी अखर इतने वल्शुस को लटकाने के बाद वही 26 प्रतिशत भागिदारी क्यों रखी गए तो क्या है इन मुलाकातों के माइने बिग फाइट लाइफ में बहां साथ जिसी बड़े मुद्दे पर बहां सकरने के लिए महमान हमारे साथ मौचूर है अलवर से चुड़े है श्रम मंतरी टीकराम जूली जी, पॉंगरस नेता आर्ची चौधरी जी हमारे साथ है बिज़बी नेता जितेन श्रिमारी जी और साथी वांदल लेता डॉक्टर संजय मादों भी हमारे साथ है बहुत स्वागत है आप सभी का बिट फाइट लाइव में एहम सवाल है ठीकराम जूली जी मुलाकात हुई है केंद्र में प्रधार मंतरी नरिंद्र बोदी के साथ खास तोर से मुख्य बंतर अशो गहलोत ने लगा है साथ तोर पर सवाल उठा है रिफाइनरी को लेगा है बंतरी जी यह सही बात है कि पिसले पांच साल से रिफाइनरी को रोकने का काम भारती जिन्दा पार्टी की सरकार के दुआरा किया गया है लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहूँगा असो गहलोजी को जिनके बागिरती परियास थे कि पहले उन्हें रिफाइनरी का सिलान ने असकराया और अब भी दुबारा सरकार बनते ही रिफाइनरी पर उन्होंने काम शुरू कर दिया और गहलोजी ने पहले ही का था कि राजस्तान की जनता का भला अगर होता है तो मुझे दिल्ली चाहिए कितनी बार जाना पड़े कितनी भी बार राजस्तान की जनता के लिए अगर मुझे भीक भी मांगनी पड़ेगी तो मैं मांगूँगा आज गहलोज साव वहाँ पे गए हैं बहुत बड़ी बात है और उन्हों ने अपनी बात प्रधान मंतरी जी के सामने रखी है और रिफाइनरी अगर सुरू होती है तो वो इसमें पार्टी की बात नहीं है ये एक अलग बात है कि गहलोजी ने सुरुवात की एक सरे उनको जाता है लेकिन पूरे राजस्तान से जुड़ा हुआ मुद्धा है एक लाग लोगों को रोजगार का मुद्धा है राजस्तान की अर्थवेवस्ता का मुद्धा है बिल्कुल बिल्कुल ये सही बाती कराम जी कि विकास को लेकर बात है और विकास के लिए जितनी भी कोशिश की जानी चाहिए वो प्रदेश के मुख्या को करनी चाहिए और वो नज़र भी आ रही जिससे मुख्यबंत्री अशोग गहलोत का दिल्ली दौरा था और ये मुलाकात हुई है लेकिन जितेन श्रीमाली जी सवाल बहुत सारे उठाए हैं मुख्यबंत्री अशोग गहलोत ने पिछली सरकार को पूरवर्ती सरकार जो कर सकती थी वो किया नहीं गया और ये सब एहम प्रोजेक्ट थे जिसे मील का पत्थर माना जार था प्रदेश के लिए उसे लटका कर रखा गया देखे सबसे पहले तो मैं बात कहूंगा कि अब अशोग गहलोत साब क्या बोल रहे हैं और किस कारण से बोल रहे हैं लोग सबाद चुनाओं को ध्यान में रखते हुए ये वो जाने परन्तु 400 क्रोड रुपे का जिस प्रकार से केंद्र सरकार ने जो राजी को प्रियोज से उसके उपर जो पैसा खर्द करना विकास के लिए जंता के बहलाई के लिए उसमें कहीं पीछे नहीं हचने वाली पहली बात दूसरी बात मैं यह कह देना हुरे चाहरा हूं जो रिफाइंडरी की बात करना हूं कि आयुस्मान भारत के लिए जब केंदर से डारेक्ट लोगों के पास केंदर स्वास्त के काड़ पहुंच रहे हैं, तो उन्होंने क्यों उसी योजना को बंद किया? राजस्तान में अनेक योजना है जो भारते जिता पाटी की जब राजस्तान में सरकार की और केंदर में भी सरकार है तो वो योजना है उन्होंने क्यों बंद किया उसके कारण ये रहे कि जब अनेक योजना ऐसी होती है जहां पर 40-50% केंदर सरकार को देना पड़ता है, 40-50% राजे सरकार को देना पड़ता है, दोनों सरकारे मिलकर के जनता के विकास के इतके लिए काम करती है। और मैं आपको बताने चारा हूँ। चाए जेपूर के अंदर मेट्रो रेल परियोजना हो, चाए बिशलपूर पेजल की सेकिंड परियोजना हो, चाए रतलाम से लेके दुंगरपूर और बासवाड़ा की रेल परियोजना हो, चाए टौक श्वाईमादोपूर अजमेर की रेल यात्रा हो, चाए करोली समर्थप बात तो वही हो गई, यह बड़ी परियोजनाए थी, चार हसाल करोड के बड़ी परियोजनाए थी, पिछली सरकार ने इसे लटका दिया, वक्त लग गया, फिर से वही काम पूरा हो रहा है, अगर यह वक्त पर हो जाता तो शायद पान साल पहले ही सब चीज़े हो जाती, सरकार जनता जो चुनती है, उसका दायत बनता है कि जनता की काम करें, वो बिजाए रायतिक लावानी को ध्यान में रखे हुए, पानसाल पेले हो जाती ही, तो इसके परिज़ान दूसरे होते हैं लेकिन यह सही बात है, साथ ही कह रहे है, बहुत सारी ऐसी प्रियोजना थी कि जिए नुकर राजिजी बिद्धिज के करणा ऀए लटका के रखा गया और यह एक्सर को आप जो है एक अवरा धुरबाग जै के माने राजिस्तान का भी और देश्का दूरबाग ए अक्सर असा होता है एक पार्टी जाेए पार्टीयर पार्टी के यह ने स्थ एक चैल ल प्रवाइनरी ती यह प्रवाइनरी काम किस प्रकार से दो दो बार उद्गाटन हो गया जिक एक बड़ी बात है कि मुलाकात होती हुआ भारती से और जो यह दूसरी किष्ट है 400 करोड की उसे एक हफते में रिलीस करने की बात यहां पर कह दी गए ताकि यह विकास के काम रु इतनी बड़ी बड़ी योजनाय थी जिसे लटका कर रखा गया और इसके बाद अगर रिफाइनरी की बात कर ली जाए तो उसी परसेंट पर ही यहां पर बात विक्स होती है और इसका वही काम आगे बढ़ाया जाता है लेकिन पहले ही उसे सोनिया गांधी ने उसका श्रण देखिए मैं कहना चाहूंगा कि ऐसा कोई ऐसा प्रोजेक्ट मोदी जी ने शुरू नहीं किया जिसका उद्गाटे निन लोगों ने किया हो कॉंग्रेस के सुरू की प्रोजेक्ट कूरे देश के अंदर उनीका रिबन मोदी जी ने काटा है और रिफाइनरी यहां राजस् रखते हुए कि यह काम असो गहलो जी ने किया इसलिए इसको रोकना है मैं पूछना चाहता हूं भारती जंता पार्टी के नेताओं से कि मोदी जी ने जो वादे किये थे वो क्या पूरे कर दिये क्या आज 20 दिन उनके बचे हैं के अंदर के अंदर 20 दिन के बाद में आचा जानकारी के लिए तर्थान मंत्री ने अपने समय में सुनिये प्रदान मंत्री ने अपने समय में जो योद्णा की उच्वला योद्णा के तेट-षैट-थैट-षैस-टर्क्ष जापरता आरे लान को करते हैं, है जी है आप सारे पतिर लान को कि अपम पर से आप बुझे जिने गर्ठेव करें हो ऩी हुझे जिस कि आ रहा है, आप फिर मंत्रियों करके चुछ पोलते हैं, आप सोता है, आप तर्देज जे जी है आप वाध के अंदर, क्या हो जबत लोग अगर पर लेकर बैट जाएंगे पेपर लेकर बैट जाएंगे इससे काम नहीं होता है अगर हम यहापने की बात कर लेकर लेकर दूसरी परियोजना थी यह पिछली सरकार जब मुख्यमंतरी अशोगेलो थे पिछले कारकाल के हम बात करें उस वक्क के प्रोजेक्ट है पाट साल का आपका कारकाल पूरा हो चुका लेकिन यह देरी क्यों हु यह देरी क्यों है जितेंजी इसलिए इस सवाल उठा है अगर इतने साल लटकाने के बात सुनिये जितेंजी इतने साल लटकाने के बात भी उत्रे ही 26% की भागिदारी क्यों रखी गई गई करके उन्हों ने जमी गई जान चल रही है इडि ने उनको लोडिस दिया वहां से जमन दे कि आया है वो उनको जाब दिए पढ़ेगा कि उन्हों गरीब किसानों का इसे इसलिया आदार के आपर रिपाइंट्री को जान रहे के जमील इसलिए उससे किसी के भी खिलाभ दर् सब्सक्राइब करते हैं आज अगर मुलाकात की गई है मुलाकात के बाद जो शिकायते की गई पिछली सरकार आप की है बीजेपी से आप कहाँ पर बैठे जवाब तो आपको देना होगा ना जिते इस बात को समझे ट्रीट इस पर आप के इंडर की सरकार में हमारे ट्रीट के बाद भाया बात की नहीं कर रहे हैं अब बात ही नहीं कर रहा है सवाल हो जाने दीजे टीकराम जी अब तो ये एक जिम्मेदारी बनती है मौजुदा सरकार की बिटीकराम जी बात सुनिए एक बहुत अच्छी बात है चलिए सब्सक्राम जी अब आने वाले वक्त में ये भी नहीं कह सकते है कि केंद्र में माई सरकार नहीं थी इसलिए काम नहीं हुए क्योंकि उनका जाना 400 करोड यहां पर रिलीज करने की बात करना अब आप क्या लगते हैं आपको जिम्मेदारी और मौजुदा सरकार की बढ़ती है प्रदेश सरकार की बढ़ेगी जो मागा जो चाहा तो मिला है 400 करोड से आप यह समझते हैं कि 400 करोड में राजस्तान जैसे प्रदेश में बिल्कुल नहीं हो सकता है कुछ कहना चाहेंगे की प्रफा। प्रदेशन के लिए पहले सुने देट तेट अप्ने इलाज कराने के लिए लाज़ सरकार ने उनको रोता वादा कि अच्छा काम किया चार सो करोड़ी आप रिलीज करने के बात की लेकिन एक बात बताएए आपकी सरकार्ती प्रदेश में डवल इंजल सरकार केंद्र में भी आपकी सरकार् प्रदेश में और विए भी तब क्यों नहीं ले कर आगे थे पैसे? इन बड़ी पुजेकर के बात कर देखे डिएगी बात पके पिरहां मंत्री आवाज़ा ने शेत्र में दिया गए वो तब वारत मिशन के तहित करीब मुग्यासी लाख से टीस अज़ार जितेंजी सवाल यह नहीं है कि उस्फेंज भात सुनिए और दूसरी योजनाओं में कितना पैसा क्या दिया हम यह थोड़े ना कह रहें कि आप एक पैसा नहीं दिया गया हम जिन बड़े बुद्दो की बात करा है जिन बड़े प्रोजेर्ट्स की बात करा है रिफाइनरी को को लेकर या मैट्रो को लेकर बात हो इन पर चर्चा भी हुए दिली में हम बाद ये करें कि डिले के बीचे वज़े क्या है और इसके बाद 26 भागिदारी में ही वो डील होती है लेकि इतना लटकाने के बाद राजस्तान क्या फाइदा मिला से रदेश के लिए नुकसान दाय तो उसका जो निर्मान था वो उसी सामधानी को पुरा तर्फित के विचे को ध्यान में रख करके और किया जाना था और जहां तक रिपाइनरी की बाद है तो मैं पताने देशाता हूं कि रोमाज बाड़ा ने जो माद जमीने खरीदी उसके करने को उसकी जात भी शामिल साथ की चर्चा भी की मुख्यमंत्री ने और पूर्वर्ती सरकार की खामिया भी आपर गिनाय की जो काम हो सकती थे वो नहीं किये गए लेकिन एक सवाल ये भी उन्होंने कहा कि जितने सवार उठ रहा है आपको क्या वज़े लगती है जो किया गया क्या उसको बता नहीं प पता है लेकिन इनके पास जवाब नहीं है इनके पास कोई जवाब रिफाइनरी का नहीं है कोई जवाब मेट्रो का नहीं है कोई जवाब उन बातों का नहीं है जो मोदी जी ने पिछले चुनाओं के अंदर कही थी आज जनता जिस प्रकार से तरस्त हुई है राजस्तान क कि खास्तोर से चाहिए युवा हो चाहिए किसान हो चाहिए महिलाओं जो अत्याचार पिछले गोवर्मेंट के समय में हुए दलीतों पे हुए अलप संख्यकों पे हुए सब पे हुए सरकार हर मोर्चे पे विफल रही अब इनको कहते हुए इनको मैं समझता हूं की बड़ी गिलानी मैसूस हो रही है इस तरह के पिछले कारी बात हो रही है अब वास कोंग्रेस की सरकार बनती है वो प्रोजेक्ट भी अभी लड़के हुए थे किस्तनी बड़ी चुनौती आप मानते हैं कि इस पांत सालों में उन्हें भी साथ लेकर चलना है डाय प्रोजेक्स के साथ साथ प्रिवाइब कांग्रेस के वल चुनाव गोशना पत्र के अंदर जीतने के लिए गोशना तो कर देती है पर उनका कोई रोड़ मैप नहीं होता है जैसे किसानों के लिए कर्जमापी की बात तो कह दी तो बड़ी हसी आ रही है जिस प्रकार का दावा एक तो धन्यवाद चाहते हैं जनता हो पैसा दूसरी बात वादे जो से इनन सारे पूरे कर दिए पिछले चुलाओं में मंती जी सही पूछ रहे है नियंदर मोधी नहीं तक सानों कर्जा माप करने का मादा किया था दो क्रोर आने प्रोजेक्ट से उससे लेकर चर्चा तो पिए म के साथ मुख्य बंते से लेकिन प्रोजेक्ट्स को जल से जल कम सकप इसकार में पूरा करना हैं जो पिछली सरकार कंपाहई helpful गर करने आजढ़े अंके साथ उस सुछत बिकत लाई में आज कर दिशका चाह उयस करात